Hello guys, a very warm welcome on our SOROT Associate YouTube channel. My name is Krishna SOROT and Jai Hind guys. And now I am going to explain about that how to calculate gratuity according to the Payment of Gratuity Act 1972। और हम ये वीडियो हमारे कुछ सब्सक्राइबर के रिक्वेस्ट पर बना रहे हैं, तो अगर आप चाहते हैं कि हम आपके रिक्वेस्ट पर आपके टॉपिक को एक्सप्लेन किया जाए तो आप अपने टॉपिक हमारे कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं ताकि हम उसे सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन कर सकें। ठीक है, तो जल्दी जाओ और जल्दी से अपने टॉपिक हमारे कमेंट बॉक्स में लिखो, ठीक है, कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए। ठीक है, तो जल्दी चलते हैं वीडियो की तरफ। तो इस कैलकुलेट को समझने से पहले हमें, हम पहले समझते हैं कि इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है और इसके एसेंशियल फीचर क्या है और इसको कैलकुलेट कैसे किया जाए, हम इसको एग्जांपल की मदद से समझेंगे। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा और फुल देखिएगा, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम इसके एसेंशियल की बात करें, ये तो आपको भी पता होगा कि हर एक एम्प्लॉय को मिनिमम 5 साल की सर्विस करनी पड़ती है, चाहे वो कोई भी फर्म उठा लो, उसमें मिनिमम 5 इयर्स की सर्विस तो रिक्वायर्ड है अगर आपको ग्रेचुइटी चाहिए तो, उससे लेस देन है ही नहीं मतलब, ठीक है। तो अगर हम फर्म की बात आई गई है तो ये जान लेते कि कौन सा फर्म होगा जहां पर ग्रेचुइटी लेना एंटाइटल है। वो फर्म होगा जहां पर मोर देन 9 प्लस 1 एम्प्लॉय काम कर रहे हों, ठीक है। अब देखिए यहां पर भी लिखा हुआ है फर्म हुआ more than, more than 10 employ, ठीक है। अब नेक्स्ट टॉपिक, अब नेक्स्ट पॉइंट है लिमिट है 20 लाख, यानी कि कोई भी एम्प्लॉय एंटाइटल करता है सिर्फ 20 लाख की ग्रेचुइटी लेना है, ठीक है। यानी कि वो कंपनी की अपनी भी मर्जी है, वो अपनी मर्जी चाहे तो वो 20 लाख से भी ऊपर पेमेंट कर सकता है, लेकिन जो मिनिमम जो क्राइटेरिया है वो है 20 लाख, ठीक है, जो गवर्नमेंट ने सेट की हुई है। इससे ज्यादा की एम्प्लॉय मांग नहीं कर सकता, ठीक है। अब फोर्थ पॉइंट जो है वो एक्सेप्शन की बात कहता है कि अगर जनाब अगर एम्प्लॉय की मौत हो जाती है उसके एम्प्लॉयमेंट के वक्त, ठीक है, यानी कि वो जॉब कर रहा है, अगर उसके वक्त उसकी मौत हो जाती है और मान के चलो उसकी मौत 5 ईयर से लेस देन से हुई है, यानी कि उसकी सर्विस 5 ईयर से ज्यादा नहीं है, उसकी सर्विस अराउंड 4 इयर्स के आसपास है, तो भी वो उसके लीगल एंटाइटल, एंटाइटल होंगे उसकी ग्रेचुइटी लेने के लिए, ठीक है, उस केस में, ठीक है, अगर एम्प्लॉय की मौत हो जाती तो, ठीक है, उसके एम्प्लॉयमेंट के वक्त, ठीक है, इस बात का ध्यान रखें। अगर आपको इसका एसेंशियल समझ में आ गए हो तो अब ये जानते हैं कि इस ग्रेचुइटी को कैलकुलेट कैसे किया जाए, बहुत ही आसान भाषा में समझते हैं, ठीक है।
तो इस ग्रेचुइटी को कैलकुलेट करने का आइडिया सबसे वो, तो आपको सिर्फ आपने इसका नाम सुना होगा बेसिक पे और डियरनेस अलाउंसेस। डियरनेस अलाउंसेस का मतलब होता है महँगाई भत्ता, ठीक है। तो अगर आपको ग्रेचुइटी अमाउंट कैलकुलेट करनी है तो आपको उसके लिए सिर्फ बेसिक पे चाहिए या डियरनेस अलाउंस चाहिए। आप अपना जो आपका जो सैलरी का पेमेंट स्लिप है आप उठा के देख लीजिएगा, एक तरफ में आपका बेसिक पे लिखा होगा, एक तरफ में आपका डियरनेस अलाउंस लिखा होगा, एक तरफ में आपका एचआरए या कन्वेंस फी या मेडिकल वो, वो सब लिखे होंगे, लेकिन वो सब की रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ खाली इसकी जरूरत है, बेसिक पे और डियरनेस अलाउंस की जरूरत है, ठीक है। अब बात चलते हैं फॉर्मूला, तो आप चाहे तो आप नोट भी कर सकते हैं, ठीक है। तो फॉर्मूला को कैलकुलेट ऐसे किया जाता है, 15 into last drawn salary. Last drawn salary मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, basic pay plus dearness allowances को मिला के बनता है लास्ट ड्रॉन सैलरी, ठीक है। अब ये पूछ रहा है कि जनाब आपने कितने साल तक की सर्विस की है, मान के चलो आपने 14 इयर्स की सर्विस की है, ठीक है, तो वो यहां आएगा, ठीक है। अब 26 से भाग कर देना है, यानी कि 26 से डिवाइड कर देना है, ओके। तो फिर उस केस में 26 से आपको डिवाइड कर देना है, ठीक है। अब ऐसे बहुत से सिचुएशन आते हैं जब मतलब आपका सर्विस टेन्योर ऐसे कुछ लिखा रहता है, जैसे 5 ईयर 6 मंथ लिखा रहता है, जैसे 5 ईयर 4 मंथ लिखा रहता है, जैसे 14 ईयर 6 मंथ लिखा रहता है या 8 मंथ लिखा रहता है। तो उस केस में हमें कौन सा ईयर कंसीडर करना चाहिए, तो वो मैंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है। तो अगर आपका सर्विस टेन्योर कुछ ऐसा लिखा रहता है 5 ईयर 6 मंथ लिखा रहता है, और अगर वो 6 मंथ से ज्यादा है या 6 मंथ लिखा हुआ है तो फिर वो 1 ईयर ही कंसिडर किया जाएगा। लेकिन अगर वो कुछ ऐसा लिखा है 1 ईयर 5 मंथ लिखा है तो उस केस में वो 0 ईयर कंसिडर किया जाएगा, ठीक है जी। आपको अगर यहां तक समझ में आ गया हो तो अपना कमेंट बॉक्स में यस करके लिख दीजिएगा, ठीक है, क्या मैं यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। तो अगर जिसको भी समझ में नहीं आया तो ठीक है, कोई बात नहीं, हम आगे एग्जाम्पल की मदद से समझेंगे। अब मान के चलो भैया ये एक राम है, ठीक है, ये एक एम्प्लॉय है, ठीक है।
और अगर हम इस, अगर इसकी बेसिक पे देखें तो इसकी बेसिक पे है ट्वेंटी थाउजेंड, डियरनेस अलाउंसेस है टेन थाउजेंड और एच आर ए है फाइव थाउजेंड और इसके कन्वीनियंस है फाइव थाउजेंड, ठीक है, ये भी सेम है। लेकिन जो इसका टोटल वेज है, अब भाई साहब टोटल वेज कैसे बना, twenty thousand plus ten thousand plus five thousand plus convenience मतलब प्लस फाइव थाउजेंड अगेन, तो इसका टोटल वेज बनता है फोर्टी थाउजेंड। लेकिन, लेकिन, लेकिन जो उसका ग्रेचुइटी वेज कैलकुलेट होगा, जो मैंने आपको यहाँ पर समझाया था basic pay plus dearness allowances, वो यहाँ पर इंप्लीमेंट होगा, ट्वेंटी प्लस टेन थाउजेंड ही ऐड होगा जब बने वो थर्टी थाउजेंड, ठीक है। और जो उसने सर्विस अपनी जो पूरी की है वो की है ट्वेल्व ईयर्स, ठीक है, तो उसने ट्वेल्व ईयर्स तक की सर्विस पूरी की है। तो उस केस में हम अगर जब इसका ग्रेचुइटी कैलकुलेट करें तो कुछ ऐसे बनता है। तो हमने जैसे यहाँ पर फॉर्मूला पे सीखा था fifteen into last drawn salary into मतलब उसने कितने साल सर्विस की है, और हम बाद में डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी सिक्स से, ठीक है, वो हमें यहाँ इंप्लीमेंट करना है, ठीक है। Fifteen into thirty thousand into twelve, यानी कि उसने ट्वेल्व ईयर्स तक की सर्विस की है, और हम फिर लास्ट में ट्वेंटी सिक्स से भाग कर देंगे, यानी कि डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो उसका टोटल जो ग्रेचुइटी बनेगा वो बनेगा two lakh seven thousand six hundred ninety two, ठीक है। फिर इसका point something three hundred seven sixty nine two three zero seven seven बनता है, ठीक है। तो इसकी इतने तक की टोटल ग्रेचुइटी बनती है, ठीक है। तो ये था पूरा वीडियो। तो अगर आपको ये पूरा वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और ज्यादा से ज्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों में अवेयरनेस फैल सके। और अगर आपको और भी वीडियो चाहिए, जैसे कि आपको एविडेंस के ऊपर वीडियो चाहिए या CPC के वीडियो चाहिए, तो मैं उसका लिंक अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, तो आप वहां से चेक कर सकते हैं, ठीक है जी। और जल्दी से जाओ, जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, घंटी का बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि फौरी तौर पे हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे, ठीक है जी। तो मैं अभी आपसे विदा लेता हूं, तो जब तक लिए जय हिंद guys, okay, and God bless you all.